नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन, मैं हूं आपके साथ अनुराग दीक्षित। बात नूह हिंसा की। नूह हिंसा के कितने गुनहगार, कौन गुनहगार, ये काम तो जांच एजेंसी को करना है, लेकिन कई नाम जिनकी चर्चा लगातार हो रही है उनमें एक नाम bittu bajrangi का है, जिनको लेकर तमाम तरीके के सवाल, तमाम तरीके के आरोप रखे जा रहे हैं। bittu bajrangi इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। bittu bajrangi जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यूज नेशन पर। एक आरोप जो आपके ऊपर लग रहा है वो ये लग रहा है कि नूह हिंसा में सबसे बड़े गुनहगार अगर कोई हैं तो एक bittu bajrangi भी हैं, जिन्होंने लोगों को भड़काने का काम किया।
नमस्कार, धन्यवाद।
bittu bajrangi, क्या कहेंगे आप? क्या आपने भड़काया लोगों को? क्या आपने जलाया नूह को?
जिन्होंने जलाने की बात करी, जिन्होंने मारने की बात करी, उन्होंने नूह को जलाया और नूह को नहीं जलाया, हमारे सभी सनातनी भाइयों को मारा, सैकड़ों गाड़ियां जला दी, हमारे दो सैनिक, हमारे
जी,
सिपाही, उनको मारा। सब यह उनका कृत्य करा है, मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है।
लेकिन आपकी एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें आप कह रहे हैं कि देखो मैं पाली तक पहुंच गया हूं, ससुराल पहुंच रहा हूं, कुछ और शब्दों का आपने इस्तेमाल किया जो आपत्तिजनक हो सकते हैं, किसी की भावना को ठेस पहुंचा सकते हैं। bittu bajrangi को क्या जरूरत आन पड़ी इस तरीके की वीडियो वायरल कराने की, धमकी देने की?
हाँ, मेरे पास कई तरह की वीडियो, व्हाट्सएप चैटिंग और रिकॉर्डिंग है। जिन्होंने मेरे को मारने काटने की बात करी, जिन्होंने ये बोला तू एक बार mewat में आके दिखा, तेरे तेरे टुकड़े टुकड़े कर देंगे, मेरा उनके लिए था, ना कि सभी के लिए।
लेकिन अगर कोई आपको धमकी दे रहा था तो आप पुलिस के पास जाते, एफआईआर कराते। आप धमकी का जवाब धमकी के तहत दे रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मैं पहुंच रहा हूं तुम्हारे यहां, मैं बताऊंगा तुम्हें।
एफआईआर तो मैं एफआईआर में जब करा था, जब क्योंकि मैं आधे घंटे में हम सभी लेडीज, महिलाएं, बच्चों के साथ हम शोभा यात्रा में जा रहे हैं और उन्होंने आधे घंटे बाद ही इस घटना को अंजाम दिया। क्या इतनी सारी घटना, इतने सारा बड़ा एक कृत्य जो कि आधे घंटे के बाद ये सब सेट हो गया। ये सोची समझी साजिश के तहत जो कि मोहन खान ने बोला था सदन में कि प्याज से फोड़ देंगे, लेकिन अब उन्होंने दोबारा से वीडियो जारी करी सभी वहां के लोगों ने कि प्याज फोड़ के दिखानी है, तुम बोलते ही बोलते हो। अब की बार सभी ट्रैक्टर, ट्रॉली, थ्रेसर जितने भी वहां के डंपर सब इकट्ठा किया जाए। आज इंशा अल्लाह, नाराय तकबीर, ये सारी चीजें होंगी। उस चीज को लेकर सभी इकट्ठे हुए, पेट्रोल बम आधुनिक हथियार, पहाड़ों से फायरिंग, ये सब क्या पंद्रह बीस मिनट का काम है कि मेरे बोलते ही वो तैयार थे क्या?
नहीं नहीं, आपने भी तो आपने भी तो पांच मिनट पहले वीडियो अपने Bittu Bajrangi, Bittu Bajrangi, आपने भी पांच मिनट पहले तो वीडियो वायरल नहीं की थी ना?
ये सारा जो अपनी घिनौनी हरकत को ढकने के लिए मेरे पे इल्जाम लगा रहे हैं।
आप तो बता रहे थे कि देखो मैं पाली पहुंच गया हूं, पहुंचने वाला हूं, कुछ देर में तुम्हारे यहां पहुंच जाऊंगा।
आधा घंटा पहले, आधा घंटा पहले, आधा घंटा पहले, क्या आधे घंटे की तैयारी थी इतनी सारी?
हाँ,
ये पंद्रह बीस दिन की तैयारी थी पहले से। वो यूट्यूबर जितने हैं आप चेक कर लो, मीडिया के माध्यम से मैं निवेदन करता हूँ, वहां पर उन्होंने बोला है कि अब की बार आके दिखाओ mewat में, तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे, तुम्हारी छिद्दी छिद्दी कर देंगे, तुम आओ, तुम्हारा स्वागत के लिए तैयार खड़े हैं। ये सारी चीजें पहले से फेसबुक पर चल रही थी।
तो आप उनकी धमकी का जवाब देने के लिए वहां पर जा रहे थे, आप खुद उनको धमकाने के लिए जा रहे थे, या आप धार्मिक यात्रा में शामिल होने जा रहे थे?
हैं?
Bittu Bajrangi वहां किस लिए जा रहे थे?
मैं धार्मिक यात्रा में शामिल, धार्मिक यात्रा हमारी कोई पहली नहीं है, पहले भी हमारी धार्मिक यात्राएं,
जी कहिए, आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए,
कैमरे पे हाथ आ,
कहिए Bittu Bajrangi, कहिए।
पहले भी हमारी कई यात्राएं थी जो कि तरीके से और ढंग से निकली, और हर बार की तरह अब की बार भी हमने इस यात्रा को निकालना था। लेकिन वहां पर जो हम वहां पर पूजा करा, हमने वहां पर जलाभिषेक किया भोले बाबा के, और वहां पर अर्चना करके सभी वहां की महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग सभी इकट्ठे होकर हमने वहां सत्संग किया। सत्संग करने के बाद जैसे ही निकले, आधे किलोमीटर आगे चल के हम पर हमला हो गया।
लेकिन Bittu Bajrangi देखिए, ये बात हर किसी के समझ से परे है कि ऐसा कौन सा सत्संग है जो धमकी देकर, चेतावनी देकर सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट करके किया जाता है कि मैं पहुंच रहा हूं। आप कह रहे हैं कि मैं सत्संग करूंगा, लोग कह रहे हैं कि आपने कहा कि मैं पहुंच रहा हूं, और उसके बाद जो कुछ हुआ वो हर किसी ने देखा।
हाँ तो पहुंचे, मंदिर में पहुंचे हम,
ये कैसा सत्संग करने आप जा रहे थे वहां पर?
मंदिर में मंदिर में पहुंचे, जलाभिषेक किया। कहाँ पहुंचे हम? उनके घर, घर में थोड़ी गए हम, हमने कोई दंगा थोड़ी करा, हमने लड़ाई थोड़ी करी, हमने किसी को मारा नहीं, हमने टायर नहीं जलाए, हमने गाड़ियां नहीं लूटी। हम पहुंचे, हम पहुंचे, मंदिर पहुंचे, हमने जलाभिषेक किया, हमने दर्शन किया। अगर वो इस चीज को गलत समझते हैं, उन्होंने पहले दिया था कि Bittu Bajrangi और monu manesar यहाँ पे ना आए, माहौल खराब होगा।
ये आपको कहने की जरूरत क्यों पड़ी कि हम ससुराल आ रहे हैं, मुलाकात नहीं हुई, फूल माला तैयार रखना, डेढ़ सौ गाड़ियां हैं, ये आप क्यों कह रहे थे? आप ससुराल में जा रहे थे या जलाभिषेक करने मंदिर में जा रहे थे?
जो
Bittu Bajrangi जा कहां रहे थे, मंदिर में या ससुराल में?
मंदिर में, मंदिर में, मंदिर में
तो ये ससुराल की बात कहां से आ गई? आप नहीं उकसा रहे थे क्या लोगों को ये कहते हुए कि मैं अपनी ससुराल आ रहा हूं? ससुराल का मतलब क्या होता है आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं।
जो लोग, लोग मुझे धमकी दे रहे थे, मारने पीटने की बात कर रहे थे, काटने की बात कर रहे थे, ये उन लोगों के लिए था।
तो आपने जो किया उसी को तो कानून हाथ में लेना कहते हैं, उसी को तो कहते हैं कि आपको कानून पर भरोसा नहीं था, हरियाणा की पुलिस पर भरोसा नहीं था, आपको किसी ने धमकी दी, आपने उसी अंदाज में उसको जवाब दिया और उसके बाद जो कुछ हुआ वो हर किसी ने देखा।
हमको कानून पर पूरा और 30 वर्षों से कानून पर भरोसा रखी हम सनातन धर्म का कार्य कर रहे हैं।
ठीक है, लेकिन एक चीज और बताइए, वो ये कि अगर ये आप गए थे किसी मंदिर में जलाभिषेक करने के लिए, तो वहां तलवार क्यों नजर आ रही थी, हथियार क्यों नजर आ रहे थे?
किसके हथियार? हम बेहतर थे, दिखाओ मेरे को, मेरे पे हथियार थे तो।
नहीं, आप पर नहीं, लेकिन ऐसे बहुत सारे वीडियोस लगातार वायरल हो रहे हैं जिसमें जिसमें लोगों के हाथ में राइफल नजर आ रही है, बंदूक नजर आ रही है, तलवार नजर आ रही है, ऐसे आरोप लग रहे हैं लगातार।
हम तो निहत्थे गए थे। अच्छा, आरोप लग रहे हैं तो वो आरोप सिद्ध हो गए। क्या हम पे हथियार थे? हम फैमिली के साथ के साथ महिलाओं के साथ क्या हम हथियार लेके जाएंगे? क्या हम लड़ाई झगड़ा करने जाए? फैमिली के साथ कोई जाता है लड़ाई झगड़ा करने के लिए?
नहीं, देखिए, दो दो बातें आप ऐसी कर रहे हैं जिनमें आपस में विरोध है। पहली बात तो आपका वीडियो जिसमें आप धमकी देकर कह रहे हैं कि मैं पहुंच रहा हूं, मैं तुम्हें बताऊंगा क्या जवाब दिया जाता है, और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि नहीं साहब देखिए मैं तो मंदिर जा रहा था, परिवार के साथ जा रहा था, मेरा क्या मतलब हथियार से, क्या मतलब मेरा हिंसा से।
अगर तलवार को अब वो हथियार बना रहे हैं तो ये उनकी सोच है। एक दो भाई सनातनी भाई जो पूजा करने की तलवार है उसको लेकर गए, लेकिन ए के सैतालीस और आधुनिक हथियारों के साथ अगर तल-, तलवार की कल्पना करते हैं, अगर गाड़ी फूकने की कल्पना तलवार से करते हैं तो गलत है। हम किसी को तलवार लहराई नहीं वहां पर हमने।
ठीक है,
अब पूजा के लिए अगर कोई एक आध भाई गलती से ले गया हो तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन कोई ये दिखा दे वीडियो में कि कितनी तलवार लहरी है। हमारा वहाँ तलवार का प्रदर्शन नहीं था, हमारा कोई शक्ति प्रदर्शन नहीं था वहाँ पे, किसी को हमको वहाँ भड़काना नहीं था। हमारा तो वहाँ पे पूजा का मकसद था और हमने जलाभिषेक किया। अगर ये हमारा पाप है, ये भड़काना है, तो ये उनकी सोच है।
एक चीज और मुझे बताइए, वो ये कि लगातार bittu bajrangi जी आप सुन पा रहे हैं, आवाज आप तक पहुंच रही होगी, लगातार ये सवाल जो आपसे पूछा मैंने, आप मैंने आपसे कहा कि देखिए आप हथियार लेकर गए, आपने कहा कि हो सकता है एक दो साथी जो है वो तलवार लेकर गए हो। शिवजी की पूजा में कौन सा ऐसा महत्व है, कहां लिखा हुआ है कि शिवजी की पूजा में तलवार से पूजा होगी, तलवार की जरूरत होगी?
क्या मैं ले गया तलवार? मेरे हाथ में है तलवार?
नहीं, आपके हाथ में नहीं, आपने कहा ना कि कुछ हो सकता है कि कुछ सनातनी के हाथ में तलवार हो, वहां तलवार की जरूरत क्या थी सनातनियों को?
हाँ, एक दो भाई अगर ले गए होंगे तो, अगर एक दो भाई ले गए होंगे तो वो पाप हो गया।
शिवजी की कौन सी पूजा में, मैं आपसे पूछ रहा हूं, अरे bittu bajrangi, मैं आप, अरे क्यों ले गए? सवाल तो यही है ना, कानून आप अपने हाथ में नहीं ले रहे हैं क्या?
अच्छा, तो फांसी लगा दो, जो तलवार ले गया उनको फांसी लगा दो फिर, लेकिन उनको फांसी मत लगाओ जिन्होंने ए के सैतालीस, एक जो आधुनिक हथियारों पे हमारी हत्याएं करी, हमारे माता बहनों की, हमारे स-, स-, जवान शहीद हुए, उनको फांसी मत लगाओ, तलवार वालों को फांसी लगा दो जो कोई गलती से ले गया तो।
आप कह रहे हो कि सामने, आप कह रहे हैं कि दूसरे पक्ष के पास ए के सैंतालीस जैसे हथियार थे, आपने देखे वहां पर?
जी, अनुमान लगा रहे हैं, दो किलोमीटर से फायरिंग हो रही है, हमारे जवानों पे गोली लग रही है, हमने अपने आंखों से लाशें देखी हैं, क्या ऐसे ही मौत हो रही है वो? इतने वहां पर शोरूम जलाए गए, कितनी वहां पे हमारी दो सौ गाड़ी जलाई गई, ये सारे क्या पांच मिनट का काम था ये?
नहीं, लेकिन आग तो लगातार भड़काई जा रही थी ना। आपका एक वीडियो सामने आया, आप कह रहे हैं आधे घंटे पहले का था, लेकिन दूसरे पक्ष से भी कहा जा रहा है लगातार कि देखिए साहब monu manesar भी उकसा रहा था, धमकी दे रहा था कि मैं पहुंचूंगा वहां पर।
हाँ, monu manesar को भी फांसी लगा दो, monu manesar को भी फांसी लगा दो, bittu bajrangi को फांसी लगा दो।
bittu bajrangi ने कहा कि मैं पहुंच रहा हूं।
monu manesar ने यह बोला कि सभी सनातनी भाई उस शोभा यात्रा में शामिल हो, अगर ये पाप है तो monu manesar को फांसी लगा दो। ये, ये हमने बहुत बड़ा भड़काने वाला काम कर दिया ना कि हमने शोभा यात्रा में शामिल हो गए, भोले बाबा का दर्शन किए, जलाभिषेक किया। monu manesar ने बोला कि सभी सनातनी भाई पहुंचे, अगर ये गलत है, ये पाप है तो फांसी लगा दो।
ठीक है, लेकिन monu manesar से आपकी मुलाकात है पहले से, आप जानते हैं एक दूसरे को?
जी है, क्यों नहीं है, है मुलाकात, झूठ नहीं बोलता सनातनी, ना भागता।
कब मुलाकात हुई आप, कब मुलाकात हुई आपकी monu manesar से, कहां मुलाकात हुई, कुछ बता सकते हैं आप?
हाँ जी,
monu manesar से आपकी मुलाकात कब हुई, कहां हुई, कितने वक्त से एक दूसरे को जानते हैं, बता सकते हैं आप?
साल में एक दो बार प्रोग्राम होते हैं, उनमें सभी गौ सेवकों का, गौ रक्षकों का, सभी सनातनियों का, जो भी भाई धर्म का काम करते हैं उनका मिलना होता है। कोई हमारा कोई किसी से पर्सनल कोई कार्य, कोई बिजनेस, कोई काम धंधा नहीं है, लेकिन कोई सामाजिक धार्मिक प्रोग्राम होते हैं साल में एक दो तो जरूर मिलना होता है।
ये जो नूह का कार्यक्रम था, धार्मिक कार्यक्रम, इसमें monu manesar ने भी कहा है कि वो पहुंचेगा, आपको जानकारी थी इस बात की?
नहीं, वो जब पहुंचा ही नहीं, उन्होंने बोला नहीं पहुंचेगा, उन्होंने कहा पहुंचो, सभी सनातनी भाई पहुंचो। आप वीडियो को एक बार और देखें, मैं आपसे निवेदन है, उसने कहा सभी सनातनी भाई उसमें भाग लें शोभा यात्रा में, लेकिन उन्होंने मोमन खान, आफ्ताब अहमद और जाबिर घाटीमी का और मेव आर्मियों ने यह बोला कि पहले ही बोल दिया कि monu manesar आएगा तो माहौल खराब होगा, उन्होंने पहले ही घोषणा कर दी।
जी जी ठीक है, तो monu manesar से आपकी साल में एक दो बार मुलाकात होती है। आ, मोनू मान
सबसे monu manesar के अलावा सबसे जो सनातनी धर्म का काम करते हैं, साल में जो प्रोग्राम होते हैं सामाजिक और धार्मिक बड़े प्रोग्राम होते हैं, उसमें मिलना होता है।
सबसे जी सबसे मतलब ऐसे ही हथियारों के साथ, तलवार के साथ?
नहीं,
तो फिर नूह में तलवार क्यों?
हम गौ सेवा का काम करते हैं, कोई हम कोई पत्थरबाज नहीं है, हम कोई आतंकवादी नहीं है, हमने कोई हत्या नहीं करी है,
तो फिर नूह में तलवार क्यों? फिर नूह में तलवार क्यों?
ना हमने कोई टायर जलाए, ना हमने दुकान लूटी किसी की आज तक।
अरे मैं पूछ रहा हूं, फिर नूह में तलवार क्यों आपके हाथ में, आपके साथियों के हाथ में?
किसके हाथ में तलवार मैंने देखी भी नहीं है अभी।
किसी सनातनी के हाथ में आपने तलवार नहीं देखी वहां पर?
नहीं,
अभी आप ही ने कहा कि कुछ लोगों के पास थी तलवार।
मैंने कहा अगर कोई लेके गया होगा तो
आरोप आपके ऊपर लगातार लग रहा है कि नूह को अगर जलाया गया तो उसमें बड़ा हाथ आपका है, क्या कहेंगे आप आखिर में?
मैंने लूटपाट करी है, मैंने दंगे करे, मैंने ही सबको मारा है, मैंने शोरूम लूटे, मैं ही मैं ही दोषी हूँ और वो निर्दोष है।
एक आपका रोते हुए वीडियो वायरल हो रहा है, वो आप ही का है क्या? बहुत तो ये haryana police ने पूछताछ की है अब तक आपसे या नहीं की है?
हाँ मेरा ही है जी। मेरे खिलाफ जो मैंने गलत टिप्पणी प्रशासन को लगी, उसके खिलाफ मेरे खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ परसों और मेरे को गिरफ्तार किया और मैं अभी फिलहाल कोर्ट से जमानत लेके अपने घर पे हूँ।
जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम मुद्दे और तमाम सवाल जो आपसे जुड़े हैं उन सवालों का जवाब देने के लिए। तो आप सुन रहे थे Bittu Bajrangi को, वही चेहरा जिसकी चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है नूह की हिंसा में।
धन्यवाद धन्यवाद।